नाम भी होगा, काम भी होगा, रख हौसला तेरा एक अलग मुकाम भी होगा। नाम भी होगा, काम भी होगा, रख हौसला तेरा एक अलग मुकाम भी होगा। आपके गांव के हर सड़कों पर लगेगा मेला, जिस दिन सफलता आपके नाम होगा, जिस दिन सफलता आपके नाम होगा। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel sarvodaya online classes में। आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं क्लास 11th के टॉप 40 क्वेश्चंस जो आपके 8 तारीख को होने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उस एग्ज़ाम को दिमाग में रखते हुए इस प्रश्न पत्र को जो है वो तैयार किया गया है और इसी प्रश्न पत्र का हमारे ऑफलाइन सेंटर में जो है वो टेस्ट लिया गया, जिसमें बच्चों का बहुत ही शानदार प्रदर्शन रहा। और उम्मीद करते हैं कि आप भी इस वीडियो में अपना टेस्ट देते चलिएगा, ताकि आपका कितना मार्क्स गया, आप कितना क्वेश्चन को अटैम्प्ट कर पाएँ, ये हम जान पाए और इसकी जानकारी हमें कमेंट बॉक्स में मिलेगी। मुझे उम्मीद है कि आप अपना रिप्लाई कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा कि सर हमने इतना क्वेश्चन को जो है वो टच किए। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं बिना लेट किए हुए, बिना देर किए हुए। क्वेश्चन नंबर 1 कहता है कि निम्न में से निम्न में से कौन विश्व की सबसे प्राचीन सभ्यता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मेसोपोटामिया की सभ्यता। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 2 कहता है दजला एवं फरात नदी अपना जल गिराती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, फारस की खाड़ी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3, सुमेर का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ईंटों से बना शहर। देखिए यदि आपको लग रहा होगा कि हम वीडियो को स्पीड में बना, बना रहे हैं तो ये टाइम टेकिंग की वजह से हम ऐसा कर रहे हैं, ठीक है। यदि आपको लगे कि हमको आंसर मारना है तो तुरंत वीडियो को स्टॉप कीजिए, उसको देखिए, समझिए, उसके बाद आगे बढ़िएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 कहता है वारका शीर्ष का प्रमाण हमें कहाँ से मिला है? वारका शीर्ष का प्रमाण हमें कहाँ से मिला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये, उरुक नगर से, है ना। उरुक नगर से ये वारका शीर्ष का प्रमाण मिला था, ठीक है। जो पत्थर, सफ़ेद संगमरमर पत्थर को जो है वो तराश कर बनाया गया था और यह वारका शीर्ष जो एक स्त्री का मूर्त था, एक स्त्री का सिर का प्रमाण था। तो क्वेश्चन पूछ सकता है कि वारका शीर्ष जो है वो किसका शीर्ष था? तो एक स्त्री का शीर्ष था जो किस पत्थर का बना हुआ था? संगमरमर के पत्थर का बना हुआ था, व्हाइट संगमरमर का था। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5, ऊर नामक देवता था, तो ऊर नामक देवता आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये, चंद्र देवता। आगे आ जाएंगे, सर्वप्रथम मेसोपोटामिया के किन शहरों का उत्खनन किया गया? तो हालांकि ये क्वेश्चन को हम एनसीईआरटी के लाइन से उठाए हैं और उसके अकॉर्डिंग ये राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों, चूँकि उरुक और मारी में ही सर्वप्रथम मेसोपोटामिया के नगरों का जो है उत्खनन कार्य किया गया है। लेकिन क्वेश्चन ऐसा नहीं बनाएगा, वहाँ यदि बनाएगा तो उरुक ही देगा, तीन ऑप्शन जो देगा वो अलग देगा, ऑप्शन ऐसा सेट नहीं करेगा। क्वेश्चन सेट कर सकता है लेकिन ऑप्शन ऐसा सेट नहीं करेगा, उरुक या मारी, है ना, तो वो दोनों में से कोई एक ही देगा। चलिए, हालांकि यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, ए और बी दोनों। आगे चलते हैं सेवेंथ क्वेश्चन की ओर।
सेवन क्वेश्चन नंबर कहता है कि मेसोपोटामिया किस भाग में सबसे, मेसोपोटामिया के किस भाग में सबसे पहले शहरों का विकास हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दक्षिण में। देखिए यहाँ थोड़ा सा सेंटेंस को समझ लीजिए। मेसोपोटामिया के यहाँ पर के छूटा हुआ है, किस भाग में सबसे पहले शहरों का विकास हुआ? तो दक्षिण भाग में। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। सुमेरियन सभ्यता का समाज कितने वर्गों में बटा हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये तीन वर्गों में बटा हुआ था। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। किस शासक की तुलना भारत के मौर्य सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य से किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सारगन प्रथम। सारगन प्रथम को राष्ट्रीय वीर के नाम से भी जाना जाता है। आगे आते हैं, हम्मुराबी की विधि संहिता में कितनी धाराएं थी? हम्मुराबी की विधि संहिता में कितनी धाराएं थी? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दो सौ पचासी धाराएं थी और ये छत्तीस सौ जो है वो पंक्तियां थी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आगे जिमरी लिम का राजमहल कहाँ स्थित था? तो जिमरी लिम का राजमहल जो है वो मारी में स्थित था और इस महल की सबसे बड़ी विशेषता है कि इसमें 260 कमरा बनाया गया था। 260 कमरा मायने रखता है दोस्तों उतना प्राचीन समय में। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर। मेसोपोटामिया किस भाषा की शब्द है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, यूनान है ना। मेसोपोटामिया दो शब्दों के मेल, मेसोस जोड़ पोटामस से मिलकर बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है दो नदियों के बीच का क्षेत्र। आगे आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर। रोम नगर की स्थापना कब की गई? रोम नगर की स्थापना कब की गई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सात सौ तिरपन ईसा पूर्व में। आगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की ओर बढ़ते हैं। पेपायरस कहाँ पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नील नदी के आसपास। आगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की ओर जाते हैं। रोम के राजतंत्र काल का अंतिम शासक कौन था? तो तार्किनियस था। आगे आते हैं, रोमन साम्राज्य व ईरानी साम्राज्य को अलग करती है, तो इसको अलग करती है फरात नदी। फरात नदी के माध्यम से रोमन साम्राज्य और ईरानी साम्राज्य दोनों से अलग होते हैं। एक यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बड़ा बन रहा है कि रोमन साम्राज्य का विस्तार कितने महाद्वीपों में था? तो तीन महाद्वीपों में कौन कौन? एशिया, अफ्रीका और यूरोप। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की ओर। ट्रिब्यून नामक दंडाधिकारी का पद सृजन किया, तो ट्रिब्यून नामक दंडाधिकारी का जो है वो सीनेटरों के द्वारा लाया गया था। लेकिन यदि पूछेगा कि कमिसिया ट्रिब्यूटा का पद किसके द्वारा लाया गया था, तो वो आपका प्लेबियनों के द्वारा लाया गया था, है ना। आगे आते हैं, पिरहस था, तो पिरहस जो है वो ग्रीक का राजा था, ठीक है। आप प्यूनिक वार पढ़े होंगे, कॉर्थेज का युद्ध पढ़े होंगे, वहाँ पर इसके बारे में आपको पढ़ने के लिए मिलेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की ओर आते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस कहता है सीनेट के सदस्यों का कार्यकाल क्या होता है? तो सीनेट के सदस्यों का कार्यकाल जो होता था वो एक वर्ष होता था। दूसरा क्वेश्चन और यहाँ से बना सकता है कि सीनेट के सदस्य कौन होते थे? अभिजात वर्ग के लोग सीनेट के सदस्य होते थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कहता है कि निम्न में से कौन बर्बर जाति के अंतर्गत आता है? तो इसका राइट आंसर होगा डी, है ना। लोम्बार्डो, विसेगाथो और बैंडस, ये तीनों बर्बर जाति के अंतर्गत आते हैं। रोम का वास्तविक शासक कौन था?
रोम का वास्तविक शासक किसको कहा गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अगस्टस को। आगे की ओर चलते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की ओर। कोलोसियम क्या था? तो कोलोसियम एक प्रकार का अखाड़ा था जिसमें एक बार में जो है वो पैंतालीस हजार दर्शक जो है वो बैठ सकते थे। अब क्वेश्चन नंबर 23 की ओर आते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 कहता है चांदी का सिक्का कहलाता था। तो चांदी का सिक्का जो है वो दिनारियस कहलाता था और सोना का सिक्का आपका सॉलिडस कहलाता था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दिनारियस। आगे तवारीख है, है ना, आगे क्वेश्चन है तवारीख है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, है ना, इस्लामिक घटनाओं का क्रमबद्ध वर्णन। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की ओर। इस्लाम धर्म का विकास कहाँ हुआ? अरब प्रायद्वीप में, मिस्र में, अफ्रीका में या मध्य एशिया में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये अरब प्रायद्वीप से। आगे आते हैं, कबीला का मुखिया कहलाता था, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी शेख। कबीला के मुखिया को क्या कहा जाता था? शेख कहा जाता था। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 27 की ओर। अरबवासी कितनी देवी देवताओं की पूजा करते थे, है ना, अरबवासी कितनी देवी देवताओं की पूजा करते थे? तो 340 देवी देवताओं की पूजा करते थे। और इन्हीं 340 देवी देवताओं का जो प्रधान होता था वो काबा कहलाता था। और काबा कहाँ स्थित था? तो मक्का में था। कहाँ पर स्थित था? मक्का में स्थित था। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 28 की ओर। इस्लाम के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? ईश्वर एकमात्र, ईश्वर एकमात्र अल्लाह है। सही बात है कि इस्लाम धर्म में यह प्रचलन है या एक ईश्वरवादी विचारधारा का विकास हुआ है कि ईश्वर मात्र एक है, वो है अल्लाह। दिन भर में 5 बार नमाज अदा करना पढ़ना बिल्कुल सही है। आमदनी का 40% दान करना बिल्कुल सही है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सभी। आगे आ जाते हैं, हिजरी संवत कब प्रारंभ हुआ? हिजरी संवत कब प्रारंभ हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये, ठीक है, 622 ईस्वी में। बहुत से विद्यार्थी जो है, कुछ विद्यार्थी जो है हमारे कोचिंग के 622 ईसा पूर्व मार दिए थे, तो ध्यान से पढ़िए, ईस्वी और ईसा पूर्व है। तो हिजरी संवत का विकास कब हुआ था? 622 ईस्वी में। आपको याद होगा वो कहानी है ना, जब पैगंबर मोहम्मद साहब जो है 20 सितंबर 622 को जो है मक्का से मदीना गए थे, उसी समय से आपका हिजरी संवत, हिजरी संवत क्या है? तो इस्लामिक कैलेंडर है, है ना, जो शुरू हुआ आपका 622 में। ईसाइयों का धार्मिक गुरु क्या कहलाता है? तो आपका आ जाएगा खलीफा। पहला खलीफा कौन थे? तो अबू बकर। पहला खलीफा किनको माना जाता है? अबू बकर को माना जाता है। आपका आगे क्वेश्चन है 31 का, प्रथम धर्म युद्ध कब हुआ? तो राइट आंसर हो जाएगा दस सौ अंठानवे। लेकिन पूछेगा धर्म युद्ध का आह्वान कब किया गया, शुरुआत कब किया गया? तो दस सौ पंचानवे में, है कि नहीं। आह्वान कब कर दिया गया था? दस सौ पंचानवे में। लेकिन प्रथम धर्म युद्ध कब हुआ? तो दस सौ अंठानवे में। इसका हालांकि यहाँ पर इसका राइट आंसर दस सौ अंठानवे हो जाएगा। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर ये 31 था, 32 की ओर जाते हैं। अब्बासी वंश का, अब्बासी वंश का प्रथम राजधानी क्या था? अब्बासी वंश का प्रथम राजधानी क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बगदाद, और दूसरा राजधानी था आपका समारा। तो इसका राइट आंसर अभी हो जाएगा बगदाद। आगे देखते हैं थर्टी थ्री की हो जाते हैं। अली साहब की हत्या कब की गई? तो छः सौ इकसठ ईस्वी में किया गया था। कहाँ पर? कूफा में किया गया था, मुआविया के द्वारा करवाया गया था, है ना। आगे आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर की ओर। सामंतवादी अधिक्रम में सबसे ऊपर कौन है? तो लॉर्ड, जिसको हम लोग जो है वो राजा कहते हैं। सर्फ कहा जाता है किसको? तो सर्फ जो है वो भूदास को कहा जाता है, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का। आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में पवित्र रोमन साम्राज्य का प्रथम सम्राट किसे कहा गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, शार्लमेन को कहा गया। वही शार्लमेन जिसको पोप लियो द्वितीय जो है वो स्वर्ण का मुकुट पहनाकर जो है पवित्र रोमन साम्राज्य का जो है वो सम्राट घोषित करते हैं। आगे पाप विमोचन है ना, पाप विमोचन होगा, पोप नहीं होगा। पाप विमोचन पत्र की बिक्री किसने शुरू किया था? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Pope Leo दसम ने। उसके बाद बड़े सामंतों के घर को क्या कहा जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा सी, मेनर कहा जाता है। आगे अमेरिका में प्रोटेस्टेंट के अनुयायी को क्या कहा जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एपिस्कोपल। इसका हम ट्रिक बताए थे दोस्तों, आपको याद होगा, ठीक है, कि अमेरिका में प्रोटेस्टेंट के अनुयायी को क्या कहते हैं? एपिस्कोपल। कोपल को याद रखिए कपल, है ना, हर, हर एक कपल का दिल करता है कि एक बार काश वो अमेरिका घूम के आए, तो उस तरह से कपल से याद रखिएगा अमेरिका, है ना, एपिस्कोपल अमेरिका, वहाँ टिक करना है वो पकड़ा जाएगा। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं कि बाइबिल के द्वारा ही मुक्ति का मार्ग संभव है, इसके लिए चर्च की आवश्यकता नहीं है, यह कथन किसका है? तो राइट आंसर हो जाएगा option number D, John Huss का। तो हमारा यह वीडियो, हमारा यह प्रयास आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और यह कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपने कितना क्वेश्चन का आंसर किया है कि नहीं। तो चलिए अब वीडियो को लास्ट करते हैं। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप इसी तरह से प्यार और सपोर्ट करते रहिए। Thank you.